मित्रों, आज हम लोग पढ़ेंगे विमान वाहक पोत एंटरप्राइज क्या है। वही हम लोग पढ़ रहे हैं अभी उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध के समय भारत ने कौन कौन सी गतिविधियाँ प्रारंभ की थी और भारत पाकिस्तान के बीच में युद्ध के क्या कारण थे, वही वाला चैप्टर है उन्नीस सौ इकहत्तर का युद्ध वाला, ठीक है। तो इसमें विमान वाहक और पोत एंटरप्राइज, मित्रों यहाँ पर आपको हम बताना चाहेंगे, एक बार हमने आपको पढ़ा भी था तो उसमें यह था कि पाकिस्तान और ये अमेरिका और चीन का एक गठबंधन भी तैयार हुआ था। असंभवतः वो जो है भारत को ये भी पता चला था कि और ये अगर हो सकता है इस युद्ध में अमेरिका पाकिस्तान की ओर से लड़ने आए, चीन भी लड़ सकता है, ठीक है। तो इस बीच में आप देखेंगे कि भारत ने सोवियत संघ के साथ जो है एक संधि किया था, जिसे जो बीस वर्षीय संधि थे उन्नीस सौ इकहत्तर में हमारी श्रीमती गांधी ने रूस के साथ उसमें सोवियत संघ के साथ एक संधि की थी, जिसमें बीस वर्षीय जिसे शांति सॉरी जिसमें जो है मित्रता मित्रता की संधि भी कहा जाता है, भारत रूस मैत्री संधि के नाम से जाना जाता है। तो इसमें यही था कि अगर जो है दोनों देश यानी लड़ाई के समय में अगर कोई प्रॉब्लम आती है भारत के लिए तो उसके लिए भाई अगर पाकिस्तान से अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसके लिए तो हम पर्याप्त हैं, लेकिन अगर बाय चीन और ये अमेरिका कोई अटैक करते हैं तो उसके लिए रूस की मदद हमको चाहिए थी, ठीक है। इसलिए बीस वर्षीय संधि हमारी और रूस सोवियत संघ की हुई थी उस बीच में, क्योंकि ये संभावना व्याप्त था कि हो सकता है चाहे बंदर घुड़की देने के लिए चाहे भारत को डराने के लिए चीन या अमेरिका के आने की संभावना बढ़ गई थी, ठीक है। चलिए, तो उसी का एक चीज़ है विमान वाहक पोत एंटरप्राइज। हालांकि यह जो है अमेरिका के सातवें बेड़े का परमाणु शक्ति संपन्न एवं परमाणु शक्ति चालित विमान वाहक पोत, जो कि उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाक युद्ध में पाकिस्तान की ओर से भारत को डराने के लिए बंगाल की खाड़ी में आया था, ताकि डर कर भारत युद्ध कर दे बंद। यह आधुनिक लड़ाकू विमानों से युक्त था, जिसके पास सात विध्वंसक, एक हेलीकॉप्टर वाहक जिसका नाम त्रिपोली था, एक तेल वाहक पोत भी था। यह बिना दोबारा ईंधन भरे पूरी दुनिया का चक्कर लगा सकता है सकता था। यह जो है इंटरप्राइज, ठीक है। उन्नीस सौ इकहत्तर में जब भारत पाक का युद्ध चल रहा था उस समय एंटरप्राइज के कमांडर एडमिरल जुमवाल्ट थे। भारत सोवियत मैत्री के चलते अमेरिका भारत को झुका नहीं पाया। इस समय अमेरिका के राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन थे, ठीक है। मित्रों यहाँ पर जो है सोवियत संघ भारत क्या बोलते हैं, ये इंटरप्राइज विमान वाहक पोत जो था, जो परमाणु शक्ति द्वारा चालित था और परमाणु शक्ति से संपन्न भी था, ये जो है भारत को वो अमेरिका वो क्या सॉरी पाकिस्तान की मदद के लिए बंगाल की खाड़ी में आया था। लेकिन उसका जो है सोवियत संघ के लड़ाकू सोवियत बेड़े ने भी उसका पीछा कर लिया था।
और ये भी सोवियत संघ का आदेश था। सोवियत संघ ने हिदायत दी थी, थी अपने सैनिकों को कि अगर ये भारतीय सीमा में प्रवेश करते हैं, समुद्री सीमा में, यानी 200 मील के अंदर, तो इन पर तुरंत आक्रमण आपको कर देना है बिना पूछे हुए। जिसको जो है अंत में जब अमेरिका ने यह देखा कि पीछे से सोवियत बेड़ा भी लगा हुआ है, तो वो तुरंत वापस चला आया। एक प्रकार से जो है देखा जाए तो उन्नीस सौ इकहत्तर का है ऐसा समय था इस युद्ध में कि भारत और अमेरिका एक प्रकार से संपूर्ण विश्व जो है परमाणु युद्ध से बच गया, क्योंकि दोनों परमाणु शक्ति संपन्न थे। अगर अमेरिका वापस नहीं लौटता तो सोवियत संघ पर अटैक जरूर करता था, लेकिन शायद दोनों विद्वान भी हैं, दोनों समझदार भी हैं कि इन छोटे मोटे देशों के चक्कर में ना तो संपूर्ण विश्व को हम खतरे में डाल सकते हैं, ना अपनी बर्बादी को निमंत्रण दे सकते हैं। ठीक है, चलिए। 1971 के युद्ध से प्राप्त राजनीतिक सैनिक शिक्षाएँ। भारत और अमेरिकी सरकार के संबंध जो है, जो पहले से अच्छे थे, कुछ अच्छे थे, वो और भी कटु कटु हो गए, कड़वे हो गए। भारत सोवियत सॉरी सोवियत संघ ने हमेशा की तरह भारत का साथ दिया और अमेरिका के सातवें बेड़े के आतंक को इसने समाप्त कर दिया। बांग्लादेश के जन्म से पूर्वी क्षेत्र की भारत की एक बड़ी समस्या समाप्त हो गई। भारत कई मोर्चों पर एक साथ युद्ध लड़ने से बच गया। हालाँकि मित्रों, बांग्लादेश जो है कोई भारत का एहसान आज नहीं मानता, ऐसा कुछ नहीं है। चलिए आगे हम इसके बारे में बताएँगे। पाकिस्तान की शक्ति लगभग आधी हो गई। पूर्वी पाकिस्तान के अलग होने से पाकिस्तान के उद्योगों को काफ़ी धक्का लगा। इस युद्ध में पूर्वी मोर्चे पर सैनिक इंजीनियरों ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। इन्होंने असंख्य पुलों का निर्माण किया और आधुनिक युद्धों में विजय प्राप्त करने के लिए सेना के विभिन्न अंगों का सहयोग आवश्यक होता है। और यहाँ पर आप देखेंगे भारतीय नौसेना में खास करके भारतीय विमान वाहक पोत जो है आईएनएस विक्रांत ने जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी पूर्वी मोर्चे पर। ठीक है, इस युद्ध में भारत की महानता उजागर हुई। विश्व जनमत भारत की वीरता, नीतियों, सैन्य साहस, बलिदान आदि से प्रभावित हुआ। पूर्वी एवं पश्चिमी मोर्चे पर विजय में नौ एवं वायुसेना की महत्वपूर्ण भूमिका उजागर हुई। इस युद्ध में भारत ने धैर्य का परिचय दिया, नहीं तो युद्ध मार्च में ही प्रारंभ हो जाता। मित्रों, क्योंकि मार्च से ही जो है पूर्वी पाकिस्तान में महातांडव शुरुआत हो गई थी। भारत ने काफी धैर्य किया, संपूर्ण विश्व की मदद भी मांगी, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुँह देखा, क्या करता है वो, क्या करता है, विश्व की महाशक्तियां क्या करती हैं। भारत ने बहुत बर्दाश्त किया, बहुत दिनों तक इंतजार किया, लेकिन जब इसने देख लिया कि ना तो कोई बोलने वाला है और ना कोई इन पूर्वी पाकिस्तानियों को बचाने वाला है, तो ये खुद भी जो है पूर्वी पाकिस्तान को बचाने के लिए कार्रवाई करने पर जो है आमादा हो गया। लेकिन सौभाग्य देखिए कि पहले पाकिस्तान ने ही आक्रमण किया। ठीक है, इस युद्ध में चीन एवं अमेरिका भी तुरंत पाकिस्तान को प्रत्यक्ष कोई मदद नहीं दे पाए। क्यों नहीं दे पाए? क्योंकि इनको डर था जो है कि कहीं सोवियत संघ के भिड़ने की वजह से विश्व युद्ध न प्रारंभ हो जाए।
और इस युद्ध ने विभिन्न मोर्चे पर पाकिस्तान की गलतियों को उजागर किया। इस युद्ध में भारत ने भारतीय एवं विदेशी पत्रकारों को सेना के साथ युद्ध के युद्ध के युद्ध के अग्रिम मोर्चे पर जाने की सुविधा प्रदान की, जिससे विश्व की स्थिति, विश्व को स्थिति की सही जानकारी प्राप्त हो सके। कहने का मतलब विश्व में कोई ये ना कहे कि भारत ने जबरन जो है पाकिस्तान के आंतरिक मामले में हस्तक्षेप किया है और ये विदेशी पत्रकार जो है वहाँ पर जाकर ये तो दिखा सकते थे, संपूर्ण विश्व को ये दिखाए, ये दिखाना प्रारंभ कर दिए कि वहाँ पर पहले से ही इतना अत्याचार ये पाकिस्तान कर रहा है, महिलाओं के साथ, बच्चों के साथ, वहाँ के नागरिकों के साथ इतना मार काट, तांडव, हत्या, बलात्कार, इतना सारा जो है दुर्व्यवहार कर रहा है कि इसके लिए भारत ने जो कुछ भी किया अच्छा किया। ऐसा सपोर्ट जो है संपूर्ण विश्व से मिल सके। ये ना कोई कहे कि भारत उसके आंतरिक मामले में हस्तक्षेप करके जबरन जो है पश्चिमी पाकिस्तान को बर्बाद कर रहा है। भारत इतना गलत काम तो ऐसे भी नहीं कर सकता, और ऐसे भी अगर करता तो पहले अपना पाकिस्तान कश्मीर तो छुड़वा लेता। पूर्वी पाकिस्तान की घटनाओं से स्पष्ट होता है कि सच्चे आंदोलन को कभी कुचला नहीं जा सकता है और पाकिस्तानी तानाशाहों ने लाखों शरणार्थी भारत भेजकर बहुत बड़ी गलती कर दी, जिसके कारण भारत को प्रत्यक्ष हस्तक्षेप का मौका मिल गया था। इस युद्ध में पाकिस्तान ने भारत को मौका दे दिया, जिससे भारत ने बांग्लादेश को तोड़कर उसकी शक्ति को आधा कर दिया। इस युद्ध के बाद पाकिस्तान का यह भ्रम सदा के लिए समाप्त हो गया कि वह युद्ध करके कश्मीर को भारत से छीन सकता है और अमेरिका भारत से कश्मीर पाकिस्तान को दिला सकता है। जो पाकिस्तान को यह भ्रम था कि अमेरिका के दम पर हम पाकिस्तान कश्मीर को हम भारत से छीन लेंगे या ले लेंगे, कोर्ट कचहरी अदालत में हमारा अमेरिका साथ देता है, हम उससे ले लेंगे, तो यह भ्रम हमेशा के लिए टूट गया। और इसी के बाद जो है पाकिस्तान ने शुरुआत कर दी न्यून तीव्रता संघर्ष, जिसके अंतर्गत आतंकवादी गतिविधियों को इसने भारत में प्रोत्साहित करना प्रारंभ कर दिया। ठीक है, पूर्वी पाकिस्तान की घटनाओं से पाकिस्तान की अदूरदर्शिता, मूर्खता, नीचता एवं अन्य निकृष्ट गुण संपूर्ण विश्व के सामने प्रदर्शित हो गया। ठीक है, ये हो गया मित्रों विश्व में, विश्व में क्या बोलते हैं, शिक्षाएं कि इस युद्ध से पाकिस्तान की कितनी थू-थू हुई, इसके बारे में जानकारी हमको मिलती है। हमको क्या संपूर्ण विश्व को जानकारी मिल गई। शिमला समझौता, मित्रों इस युद्ध के बारे में हम आपको बता दें थोड़ा सा पहले कुछ कि भारत ने इस युद्ध में पूरी पाकिस्तान में लड़ते समय पाकिस्तान के तिरानवे हजार सैनिकों को बंदी बनाया था। ठीक है, तीन तिरानवे हजार समझ लीजिए लगभग एक लाख सैनिकों को भारत ने बंदी बनाया था उस समय। और उसी के लिए जो है उसे छुड़ाने के लिए ही जो है ये शिमला समझौता हुआ था। हालाँकि हमारे लिए वो भी बाहर थे, इधर जो है बांग्लादेशी घुसे थे वे भी हमारे लिए बाहर थे, और एक एक लाख जो है लगभग तिरानवे हज़ार हम कैदियों को यहाँ पर इकट्ठा कर लिए थे अपने यहाँ, वे भी हमारे ऊपर भार ही तो बन रहे थे, फालतू इन लोगों को हम लोग रखे थे। ठीक है, और ये शिमला समझौता आगे हम पढ़ेंगे, आपसे परीक्षा में पूछा भी जा सकता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है मित्रों।
ये समझा होता, ये समझौता हुआ था तीन जुलाई उन्नीस सौ इकहत्तर को जुल्ली जुल्फिकार अली भुट्टो एवं इंदिरा गांधी के बीच में। उस समय पाकिस्तान की सत्ता जुल्फिकार अली भुट्टो के हाथ में आ गई थी, जो बेनजीर भुट्टो के पिताजी हैं, वही बेनजीर भुट्टो जो पाकिस्तान में बहुत दिनों तक प्रधानमंत्री भी रही हैं, ठीक है। और इंदिरा गांधी के बीच शिमला समझौता हुआ, जिसके मुख्य उपबंध इस प्रकार हैं। क्या थे? दोनों देश आपसी वार्ताओं के द्वारा समस्याओं को हल करेंगे। मित्रों, ये सब उपबंध जरूर जो है लिखकर दस्तखत करके चले जाते थे, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान इन सब पर कभी ध्यान नहीं देता है, ठीक है। दोनों देश आपसी वार्ताओं के द्वारा समस्याओं को हल करेंगे, पहला नंबर। क्या उसके बाद जो है इकहत्तर के बाद आपसी वार्ताओं के बाद आपसी वार्ताओं से जो है समस्याओं का हल होना शुरू हुआ। उसके बाद फिर कारगिल युद्ध हुआ, आप दुनिया, आप लोग सब लोग जानते हैं। दोनों राष्ट्र एक दूसरे के विरुद्ध बल प्रयोग नहीं करेंगे, दोनों एक दूसरे की सीमाओं का अतिक्रमण नहीं करेंगे, दोनों राष्ट्र एक दूसरे के विरुद्ध घृणा प्रचार नहीं करेंगे। आपसी संबंधों को सामान्य बनाने के लिए दोनों देश डाक, तार सेवा एवं संचार व्यवस्था को पुनः स्थापित करेंगे। एक दूसरे के देश में आने जाने की सुविधाएँ दी जाएंगी, व्यापारिक एवं आर्थिक सहयोग शुरू करेंगे, विज्ञान एवं सांस्कृतिक क्षेत्र में आदान प्रदान करेंगे, ठीक है। आगे जो है अस्थायी शांति स्थापित करने के लिए दोनों राष्ट्रों के बीच ये सहमति बनी। सहमति क्या है आप देख सकते हैं कि दोनों देश की सेनाएं अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर वापस जाएंगी, यानी जहां पहले थी लड़ाई के पहले वहीं फिर वापस जाएंगे, और दोनों देश बिना एक दूसरे को क्षति पहुंचाए नियंत्रण रेखा को मान्य रखेंगे। सेनाओं की वापसी तीस दिन के भीतर पूरी हो जानी चाहिए। शिमला समझौते के क्रियान्वयन हेतु दोनों देशों के शासनाध्यक्ष परस्पर मिलते रहेंगे, ठीक है। तो ये हो गया मित्रों जो है भारत पाकिस्तान के विरुद्ध जो है शिमला समझौता और शिक्षाएं और उन्नीस सौ इकहत्तर के समय दोनों के बीच के विवाद का कारण, लड़ाई का कारण, ठीक है। तो मित्रों वैसे भी देखा जाए तो पाकिस्तान के उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध के बाद पाकिस्तान ने देखा, उसका जो है सीधे उसके दिमाग में आ गया कि अब हम कश्मीर को हम जबरन जो है लड़कर तो नहीं ले सकते। यही क्या कम है कि भारत शक्तिशाली होकर भी अभी जो है कश्मीर को हमसे छीन नहीं रहा है। उसके बाद इसने जो है आतंकवादी घटनाओं को न्यून तीव्रता संघर्ष के अंतर्गत, युद्ध के अंतर्गत प्रोत्साहित किया और उन्नीस सौ निन्यानवे का जो युद्ध हुआ था भारत पाकिस्तान के बीच में, वो सीधा डायरेक्ट युद्ध नहीं था, वो सिर्फ वहाँ पर भारत के क्षेत्र में, कारगिल क्षेत्र में घुसे हुए पाकिस्तानी घुसपैठियों को या उन आतंकवादी घुसपैठियों को, या हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तानी सैनिकों के रूप में घुसे घुसपैठियों को निकाल बाहर करने के लिए ये संघर्ष किया गया था। उन्नीस सौ निन्यानवे की कारगिल संघर्ष हुआ था और वही सैनिक कार्यवाही की गई थी, ठीक है। चलिए मित्रों, पढ़िए लिखिए, मस्त रहिए, खुश रहिए, लाइक और सब्सक्राइब मित्रों जरूर कर दिया कीजिए। अगले भाग में हम लोग पढ़ेंगे कारगिल युद्ध उन्नीस सौ निन्यानवे में, पहले कारगिल की स्थिति के बारे में पढ़ेंगे, बाकी फिर सुरक्षा व्यवस्था के बारे में नहीं देखते हैं। अगर ये वीडियो बहुत लंबा ना हो तो इसी में इसको भी समाप्त करते हैं मित्रों, ठीक है।
दस।